हेलो दोस्तो आप सबी का स्वागात है गेजेट एले सुछ जेनल में दोस्तो अगर आप एक बज़र टरेंज में टीवी धूम्ड रहा है तो यह वीडियो आपके लिए है इस वीडियो मैंने नोकिया स्मार्ट टीवी के अन्बॉक्सिंग की है इस वीडियो में मैंने Nokia Smart TV के सारे डिटेल्स को बताया है इस TV के सभी डिटेल्स को जाने के लिए इस वीडियो को लाच तक देखे और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए और बैल आइकन को दबाईए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की निट्सक्राइशन आप तक पोस्ट देखे लिए सबसे पहले बात करें बॉक्स की तो बॉक्स पर आपको Nokia के ब्रैंडिंग देखने के मिलती है और इस TV की इमेज देखने के मिलती है और साइड में इसके कुछ हालाइटिंग फीचर दिये गया है जैसे यह गूगल असिस्टेंट के सपोर्ट करता है और यह नेट्फिक सेटिफाइड है और इसमें क्रोम कास्ट इंबिलिड दिया गया है और इसमें आनक्यों के स्पीकर्स दिये गये हैं बॉक्स करना आपक कुछ डॉक्यमेंटेशन और एक एवी केबल दिया गया है जिसके जड़ी आप सेटप बॉक्स को इसके कनेक कर सकते हैं दोस्तों अगर बात के इसके बिल्ड कॉल्टी की तो यहाँ प्लास्टिक का बना हुआ है और इसके स्टेंड मेटल के बने हुए है और इसके स्टेंड के क्वाल्टी भी अच्छी है और बात के इसके डिस्प्ले की तो इसमें 32 इंच की HD दिस्प्ले दी गई है इसमें आपको तीन तरफ के बिजल्स पतले देखने के मिलते हैं और नीचे के चिन थोड़ी मोटी देखने के मिलती है क्यूंकि इसमें 39W के speakers दिये गए है बात कर इसके panel के तो इसमें VA panel का उपयोग किया गया है जो 60Hz refresh rate पे काम करता है इसमें micro dimming technology का उपयोग किया गया है जिसमें आपको सभी pixel के details clear दिखाए देते है इसमें 3000 is to 1 का ratio दिया गया है जिससे black और white colors आपको clear दिखाए देते है इसमें max bright display दिया गया है जो 325 nits के brightness को support करता है इसमें आपको 178 degree का viewing angle देखनों के मिलता है इसके display में आपको AI engine देखनों के मिलता है जो इसके sets, highlights और color को combine करके आपको अच्छा viewing experience देता है बात करें इसके sound quality की तो इसमें 39 watt के onkyo के speakers दे गए है जिसमें 24 watt के main speaker और 15 watt के tweeters दे गए है इसमें 6D surrounding sound का support दिया गया है और यह dalby atmos को भी support करता है जिससे आपको इसके sound experience अच्छा देखने को मिलता है बात करें इसके performance की तो इसमें CA 53 quad core processor दिया गया है और इसमें Mali 470 GPU दिया गया है जो आपको इस TV में gaming करने में मदद करता है इसमें 1.5 GB का RAM दिया गया है जिसके जरीए आप इसमें Asphalt 8 जैसे गेम आसाने से खेल सकते हैं लेकिन Asphalt 8 जैसे गेम खेलने के लिए आपके पास external gamepad या keyboard होना चाहिए लेकिन कुछ गेम ऐसे भी हैं जिने आप रिमोर से भी खेल सकते हैं उन गेम को आप Play Store से डाउनलोड करके आराम से खेल सकते हैं आपको इसमें 8 GB storage मिलता है जिसमें से आपको 3.9 GB यूज़ करने के लिए मिल जाता है बात करें इसके OS की तो इसमें आपको Android 9 देखने को मिलता है इसमें Play Store का भी support देखने को मिलता है जिसमें आपको 5 शर्ट से अधिक apps देखने को मिल जाते हैं इसमें आपको inbuilt Chromecast देखने को मिल जाता है और इसमें आपको Miracast भी देखने को मिलता है जिसके जरीए आप mobile और laptop दोनों की screen इस TV पर cast कर सकते हैं इसमें आपको Google Assistant का support दिया गया है जिसके जरीए आप अपने आवाज से ही इसमें कुछ भी search कर सकते हैं आपको कुछ type करने की जूरत नहीं पड़ेगी Android TV होने को जिसे इस पर आपको Google की तरफ से अपडेट मिलते रहते हैं बॉक्स से निकालते ही इसमें आपको एक अपडेट देखने को मिलता है जिससे आपको अपडेट करना होगा बात करें इसके connectivity की तो इसमें Wi-Fi के support देखने को मिलता है लेकिन यह single band Wi-Fi है यह कि यह 2.4 GHz को support करता है इसमें 5 GHz का support नहीं दिया गया है और इसमें 2 वे Bluetooth का support दिया गया है बात करें इसके ports की तो इसमें 3 HDMI port 2 USB port 3.5 mm jack Ethernet port AV input और analog audio input दिया गया है बात करें इसके remote की तो यह भी plastic का बना हुआ है और इसके button rubber के दिये गया है इसमें आपको कई buttons दिये गया है और इसमें आपको Netflix और G5 के extra buttons दिये गया है जिसके जरिए आप direct Netflix या G5 open कर सकते हैं इसमें आपको mic भी दिया गया है जिसके जरिए आप Google Assistant को command दे सकते हैं इसका remote Bluetooth remote होने कर इसे आप कहीं भी point करके चला सकते हैं चलिए इसके sound quality सुन लेते हैं कि कैसी है इसके जरिए आप बार गया है कि जैसा कि आप देख सकते हैं हाफ वैल्यूम पे ही इसकी आवाज कितनी लाउड और क्लियर है अगर आपको एक ऐसा टीवी चीए जिसकी sound quality अच्छी हो तो आपको यह टीवी जरू लेना चीए क्योंकि इसमें आपको हाई बेस और लाउड sound quality मिलती है यह sound bar आपका home theater की तरह भी काम करता है अब आप पार्टी में इसका उप्योग करना चाहें तो पार्टी या बर्डे में आप इसका उप्योग कर सकते हैं आए इसको वीडियो टेस्ट भी कर लेते हैं कि जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी वीडियो क्वाटी कितनी क्लियर है अच्छी डिस्प्ले होने के बावजूर आप इसमें YouTube पर 1080p तक वीडियो चला सकते हैं अब आप चाहे तो इसमें cp लगा कर अप इसमें गेमिड कर सकते हैं कि नार्मल गेमिंग के लिए यह टीवी आपकी लिए अच्छा ऑप्सन रहेगा अब आपको गेमिंग के लिए बिगर के चाहिए तो आप cp के लिए यह टीवी कहड़े सकते हैं बात के इसकी प्राइस की तो यह आपको फिलिप कार्ड पर 12,99 रुपए में मिल जाएगा और इस पर क्रेट कार्ड पर आफर्स भी है जिसके चलते यह आपको 10 से 12,000 रुपए के अंदर मिल जाएगा इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से भी जाकर इसे खरी सकते हैं बस इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में आसा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगाओ अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और अगर चैनल पर नहां है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले